हेलो दोस्तों आज मैं आपके लिए फिर से पैर की मोच की वीडियो लेकर आई हूँ कि पैर की मोच से लोग बहुत परेशान होते हैं और ये दर्द हमेशा के लिए भी पैर में रह जाता है अगर आपकी पुरानी मोच गई हुई है तो उसके लिए आप मेरी और वीडियो देख सकते हैं ये मैं तुरंत की मोच का वीडियो बना रही हूँ देखिए ये बेलन से मैंने मोच का वीडियो पहले भी डाला था कि बेलन के द्वारा आप पेर की मोच तुरंत में घर पे कैसे ठीक कर सकते हो किसी भी अन्यान व्यक्ति से आप पेर को कभी भी न छिड़वाए अन्यता आपके पेर में हमेशा के लिए दर्द रह सकता है ये देखिए ये हमारी एक पड़ोस की लड़की है इसके पेर की मोच गई है सारी नसरे खड़ी हो चुकी है क्योंकि पेर में काफी दर्द होता है अगर थोड़ी देर हम इसकी मोच को ठीक नहीं करेंगे तो इस पर पूरे पेर पर सूजन आ जाईगी और इससे भहुत दर्द होगा और बाद में मोच को ठीक करवाने में जब टाइम लग जाता है तो ज़्यादा दर्द होता है आप पूरी वीडियो को अच्छे से देखें तो आपको समझ में आएगा कि आप घर पे अपने पैर को कैसे ठीक कर सकते हैं यह देखिए आप इसके पैर इस साइड में ऐसे मुड़ा था तो इसको यहां से मोच इसकी डिस्टर्ब हुई है यह देखिए यहां से और इसमें बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है और यह देखिए यहां से थोड़ा यहां थोड़ा गड़ा हो जाएगा आपको लगेगा कि इस जगे से कुछ disturb हुआ है स्वेम पता चल जाएगा और मोच को ठीक करने में बाके काफी दर्द होता है तो आप इसको छेड़े नहीं और इसके नीचे इस परकार से बीलन को लगा लें और जिसकी मोच गई है उससे कहें कि प्रेसर से पैर को इस परकार से जमा के रखे और आप हास से कर्रा पकड़ के भी इसमें थोड़ा प्रेसर दे नीचे की तरफ ताकि वहां से पैर उठे नहीं और यहां से आपको पैर को इस परकार से दबाना आए फिर आप पेर के नीचे इस बेलन को थोड़ा और पास ले जाए बिल्कुल ही एडी से सटा के इसको रख दें और इसी पिरक्रिया को फिर से दुबारा करें इसमें आपको थोड़ा प्रैसर देना होगा आपको लगनी रहा होगा लेकिन मैं इसको काफी प्रैसर के साथ खीच रही हूँ और हलके से इसमें जटका भी मार है इस प्रकार से आप दो-तीन बार इस पैर को यहां से बीच में और लाश्ट में तीनों जगे से आपको इस प्रकार से करना होगा पैर कोई एड़ी को अधर ना होने दे यह प्रकिरिया आप करें यह आप तुरंत में ही कर सकते हो जैसे कि आपकी मोच आज डिस्टर्ब होई है तो कल भी आप यह इस्तिमाल कर सकते हो ज्यादा पुरानी मोच पर यह ट्राई करने की कोसिस ना करें कुछ नहीं होगा उसमें आपको कोई राहत नहीं मुलेगी पुरानी मोच के लिए आप मेरा पुराना वीडियो यूटूब मैं मैं डिस्क्रेप्शन में आपको उसकी लिंक दे दूँगी जिए वीडियो मैंने पहले सेयर किया था और फिर आप इसकी दीरे-दीरे से उपर की तरफ मसाज करें आप इस पर ओल लगा सकते हो या फिर आइडेक्स लगा सकते हो या कुछ भी ना हो तो आप घी भी लगा सकते हो चिकनाई चाहिए सरफ उपर की तरफ मसाज करने के लिए आप इस प्रकार से पैर की मोच को आराम से ठीक कर सकते हो लेकिन तुरंत में डिस्टर्ब हुई मोच के लिए ही ये राहत देगा आपको दो या तीन देन हो चुके हैं तो इससे ट्राई ना करें उसके लिए आप मेरा दूसरा वीडियो देख सकते हैं या फिर मैं जल्द ही आपको और दोबारा से भी वो वीडियो सेयर करूंगी और सभी उंगलियों पर इस प्रकार से थोड़ा दवाव डालके इन पॉइंटों को भी दवाएं और उस पेशेंट से बोलें कि थोड़ी देर के लिए एक दू गंटे के लिए पैर को जादा उंचे नीचे पर ले जाके कहीं पर भी ना भूमें अन्य था ये मोच उसकी दुबारा से भी डिस्टर्ब हो सकती है तो आप हमारे चैनल से इस प्रकार की जानकारियों के लिए जुड़े रहें हमारी जानकारिया आपको अच्छी लगी होता हमारी वीडियो को लाइक करें सेयर करें और वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद